पुलिस को दमन का औजार बना रही सरकार, दूसरी पार्टियों को आवाज उठाने से रोख सकती है, हमारी पार्टी को नहीं रोख सकती, सरकार पुलिस ने हमारे पदाधिकारियों को उठाया है, और पसंक्या गृभाग अदेक्ष को उठाया, रात के अंधेरे में उठाया पहले हमारे प्रदेश अद्धक्ष को जेल में रखा फर जी आरोपों में चार हफ़ते जेल में रखा फिर ये पुलसिया कारवाई दमनकारी है ये पुलसिया कारवाई अलोक तांत्रिक है प्रियंका गांधी ने ये त्विट करके कहा है प्रियंका गांदी भी हंगामा कर रही है क्या ये प्रेशर जो है वो सरकार को कुछ सोचने पर मजबूर कर सकता है प्रेशर गांदी ये सब्सक्राइब नहीं है लेकिन इस पूरी घटना करम के बाद राजीत जरूर तेज हो गई है अधरेश औ्र लल्लू हो या प्रेंकावाडरा गांदी ये सबी सरकार को पूरी से घेरने का मन बना चुकी और उनको लगता है उनके सवाल और जवाब कर रहे है यूपी कांग्रेश की बात करे तो यूपी खांगरेश लगातार कह रही है कि सरकार दमन कारे नीफेपना रही है अब तक करीव पूरे प्रिज्स में तेर सोब से जादा जाध़ जोपल दे गए हैं अगर किसान की गरीब की बीबापारी की बात करना और उनके हक की बात करने पर मुकदमे लिके जाते तो कॉंगरेस स्यार है ऐसा जेकुमा लल्लू ने भी इस बात को जो है साथ तोर पर कहा है कि कांग्रेस अब और ज्यादा तेज़ धार के साथ सरकार को घेरेगी और सरकार से गरीब मजलूमों को हक के लिए लड़ाई लड़ेगी तो ये योजना बने रही है आगे कि क्या रही हो जना आज कांग्र से रोस में आया है और वो उनके जो अपर दरसन लगातार देखे जा रहे हैं बादवा शुक्रिया संजें तमाम जानकारियों के लिए फिलाल आपका किंद सरकार ने देखिया लॉक्टू की घोचना कर दी